यूरोप के तमाम देशों को जोड़ दें यूरोपियन यूनियन के सारे मतदाताओं को जोड़ दें तो भी भारत के वोटरस की संख्या उनसे डाई गुना जादा है इस चुनाओं में 31 करोड से जादा महिला उन्हें हिस्सा लिया है ये एक देश में महिला वोटरस की संख्या के हिसाब से पूरी दुनिया में सबसे जादा है ये संख्या अमेरिका की पूरी आबादी के आस्पास है भारत के लोगतंत्र की यही खुपसूर्ती यही ताकत पूरी दुनिया को आकर्शिद भी करती है प्रभावित भी करती है मैं बनारस के हर मतदाता का भी लोगतंत्र के इकुट्सव को सफल बनाने के लिए आभार व्यक्त करता है यह बनारस के लोगों के लिए भी गर्व की बात है काशी के लोगों ने तो सिर्फ MP नहीं बलकि तीसरी बार PM भी चुना है इसलिए आप लोगों को तो डेबल बढ़ाई साथियों इस चुनाव में देश के लोगों ने जो जनादेश दिया है वो बाक कई अभुत्पुर्वा है इस जनादेश ने एक नया इतिहास रचा है दुनिया के लोगतांत्रिक देशों में ऐसा बहुत कम ही देखा गया है कि कोई चुनी हुई सरकार लगातार तीसरी बार वापसी करे लेकिन इस बार भारत की जनता ने ये भी करके दिखाया है ऐसा भारत में साट साल पहले हुआ था तब से भारत में किसी सरकार ने इस तरह हैट्रिक नहीं लगाई थी आपने ये सवभाग्य हमें दिया अपने सेवक मोधी को दिया भारत जैसे देश में जहां युवा आकांचा इतनी बड़ी है जहां जनता के अथा सपने है वहां लोग अगर किसी सरकार को दस साल के काम के बार फिर सेवा का आउसर देते है तो ये बहुत बड़ी बहुत बड़ी विक्टरी है बहुत बड़ा विजय है और बहुत बड़ा विश्वास है आपका ये विश्वास मेरी बहुत बड़ी पूंजी है आपका ये विश्वास मुझे लगातार आपकी सेवा के लिए देश को नई उंचाई पर पहुँचाने के लिए कड़ी महनत करने की प्रेरना देता है मैं दिन रात ऐसे ही महनत करूंगा आपके सपनों को पुरा करने के लिए आपके संकल्पों को पुरा करने के लिए मैं हर प्रयास करूंगा साथियों मैंने किसान, नवजवान, नारीशक्ति और गरीब इन्हें विख्षिद भारत का मजबूत स्तंब माना है अपने तीसरे कारकाल की शुरुवाद मैंने इनी के ससक्तिकरन से की है सरकार बनते ही सबसे पहला फैसला किसान और गरीब परिवारों से जुड़ा फैसला लिया गया है देश भर में गरीब परिवारों के लिए तीन करोड नए घर बनाने हो या फिर पीएम किसान सम्मान निदी को आगे बढ़ाना हो ये फैसले करोडो करोडो लोगों की मदद करेंगे आज का ये कायरकम भी विख्सीद भारत के इसी रास्ते को ससक्त करने वाला है